हिंदुस्तान की हिफाज़त के लिए भारत सरकार लगातार बड़े कदम उठा रही है देश की सेनाव को मजबूत बनाने के लिए हर संभब मदद पहुचाई जा रही है मोधी सरकार इस काम के लिए अकेले अमेरिका से खरीब 10 बिलियन अमेरिकी डॉलर यानि करीब 6 खरब रुपए के रक्षा हथियारों के लिए डील करने जा रही है रक्षा मंत्र राजनाथ सिंग विदेशी सैन ने बेकरी कारिकरम के तहत ये डील करने वाले हैं इस काम के लिए रक्षा दिक्रेहन परश्यत का गठन किया गया है भारत ने इस बड़ी खरीदारी की दिशा में पहला कदम बढ़ा भी दिया है पिछले सब तहां अमेरिका से आठ लॉंग रेंज मैरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट पी एट आई की खरीद पर अंतिम बोहर लगा दी गई थी भारत ने पहले भी शुरेणी के विमान खरीदे थे लेकिन वे पी-12 आई थे अमेरिका ये विमान आगामी अगस्त महिने तक भारत को सुपुर्द कर दीगा इस विमान की खुवी है कि ये सेंसर, हारपून, ब्लॉक टू मिसाइल, एके-54 लाइट टारपीट और रॉकेट जैसी नही तकनीक से लैस है ये सब मरीन को रेटेक्ट करके खत्म करने की शमता रखते हैं सेना सीमिली एक जानकारी के मताबिक नौसीना एक डर्जन से ज्यादा पी एटाई विमान खरीदने के मूड में है इसी तरह भारत की 2.5 अरप डॉलर के 30 सी गार्शियन यानी प्रिजेटर बी ड्रोन की खरीद पर सहमती बन गई है ये नौसीना और वाइव सेना को दिये जाएंगे इस मामले को भी डी एसी के पास भीज़ दिया गया है इसी के साथ ही 24 नेवल मल्टी रोल एमेच सिक्स्टी रोमियो हेलिकॉप्टर खरीदे जाएंगे जिनकी लागत करीब 2.6 बिलियन डॉलर होगी बताया जारा कि ये खास तोर पर दिल्ली की सुरक्षा के लिए खरीदे जाएंगे बताया जारा कि नेशनल एडवांस सर्फिस टू इयर मिसाइल सिस्टम टू और 6 आपाचे हलिकॉप्टर खरीदे जाने को लेकर भी सहमती बन गई है इसे दिल्ली को पूरी तरह से महफूस रखा जाएगा दिल्ली में किसी भी तरह की घटना की आहट मात पर ये रक्षा प्रणाली काम करना शिरू कर देगी जरसल इन दिनों भारत और अमेरिका के व्यापार और इमिग्रेशन पर कई तरह के तराव की खबरे आ रही है यही नहीं ऑक्चूबर 2018 में रूस के साथ S-400 ट्रांट मिसाइल खरीदनी के बाद भी अमेरिका ने भारत के साथ रिष्टे तल्क कर लिये थे आला कि इसके बाद भी मार्च 2019 में भारत इपरमाडू शम्ता वाली हमलावर पंडुबी अकुला वन को दस साल के लिए पट्टे परूस से लिया था तब यह माना जा रहा था कि अब भारत और अमेरिका के रिष्टे और ज्यादा खराब हो सकते हैं लेकिन अब भामला आखिरकार सोलज ही गया है तो रसल अमेरिका के विदेश सची माइक पूंपियो इस सलसले में भारत आ रही है कि अन्यादा आखिर के लिए ब्यादान के विए पूंपियोग के लिए भारत आखिरकार सकते हैं